तो ये जो होता है ये नी नी का ऊपर वाला बोन रहता है जिसको फीमर बोन बोलते हैं और ये टीबिया बोन रहता है। तो ये जो ब्लू कलर में आपको दिख रहा है ये है नी का कार्टिलेज। ये जो फीमर बोन के ऊपर और इसके ऊपर जो दिख रहा है ये कार्टिलेज है। जो आर्थराइटिस होता है इसमें क्या होता है ये कार्टिलेज पूरा डैमेज हो जाता है।
Shri Harihar hospital Gutkar Mandi best doctors best medical facilities and best care. अच्छी सेहत हमारा वादा।
श्री हरिहर हॉस्पिटल।
दर्शकों, आपके घरों में या आसपास कुछ लोग आपने ऐसे देखे होंगे जिनको घुटनों के दर्द की समस्या रहती है और ये कई कारणों से हो सकते हैं और ये समस्या कई बार इतनी बढ़ जाती है कि घुटनों को रिप्लेस करना पड़ता है। और ये दर क्यों इसकी ज़रूरत पड़ती है रिप्लेसमेंट की और जो इम्प्लांट किया जाता है वो किस मटेरियल से बना होता है, कितने प्रकार का ये होता है, इन सब पे आज हम बात करेंगे हेलो डॉक्टर में। और हमारे साथ आज हड्डी रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमूप जी हैं जो कि श्री हरिहर हॉस्पिटल में अपनी सेवाएँ दे रहे हैं। सर के बारे में थोड़ा सा बता दें, सर एमबीबीएस हैं और एमएस हैं ऑर्थो में। सर सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में।
Thank you.
सबसे पहले क्वेश्चन हम यही जानना चाहते हैं कि knee replacement की ज़रूरत क्यों पड़ती है?
knee replacement की ज़रूरत उन पेशेंट्स को लगती है जो आ, मैं उन जिनका उम्र 50 या उससे ज़्यादा हो, जिनको जो ऑस्टियोआर्थराइटिस का पेन है या फिर जो गठिया जो बोलते हैं उनको उसका पेन है जो असहनीय हो जाता है, जिनको दवाइयों से बाकी आ, <clears throat> चलने में जो तकलीफ़ हो जाती है, दिनचर्या के जो काम है वो करने में मुश्किल हो जाती है या फिर किसी की हेल्प लेनी पड़ती है, ऐसे पेशेंट्स में या फिर जिनका नी में विकृति आ जाती है या फिर जिसको हम डिफॉर्मिटी बोलते हैं, इन पेशेंट्स में knee replacement की ज़रूरत पड़ सकती है।
सर शुरुआती दौर पे जब किसी भी मरीज को घुटनों की समस्या आ रही होती है तो उस समय क्या सिम्टम्स रहते हैं, क्या उनको लगता है कि वो घुटनों की परेशानी उनको हो रही है?
सबसे पहला सिम्टम तो वही होता है कि नी पेन, घुटनों में जो दर्द होता है वो सबसे पहला और मेन लक्षण होता है। बाद में घुटनों में चलते समय पाँव में वेट नहीं दे पा रहे या फिर घुटना मोड़ते समय, सीधा करते समय दर्द होता है, चलते समय <clears throat> पैर लचक रहा है या फिर लचीलापन आ रहा है, इस वजह ये स्टार्टिंग में सिम्टम्स मिलते हैं पेशेंट को। फिर धीरे धीरे वो बढ़ बढ़ के कभी कभी पेशेंट इन कंप्लेंट्स को, इन सिम्टम्स को नज़रअंदाज कर देते हैं, लोकली कहीं से मेडिके मेडिकेशन ले लेते हैं बट किसी स्पेशलिस्ट को दिखाते नहीं हैं। तो जब जैसे जैसे ये दर्द और ये बाकी का जो तकलीफ़ है, जो नी का जो पेन है वो बढ़ते जाएगा तो बाद में नी नी के बोन्स जो है या फिर नी का जो कार्टिलेज रहता है, जो कवरिंग रहता है, नी का कैप रहता है, जो कुशन के रूप में यूज़ होता है, हेल्प करता है, ये सब का डैमेज होने लगता है। उसके वजह से आखिरी में फिर जब पेशेंट नहीं चल पाता है तो फिर पेशेंट डॉक्टर के पास आता है कि अब हम क्या करें। तो उस समय फिर पेशेंट हाँ ये लगता है कि अभी knee replacement की ही ज़रूरत पड़ती है। अगर पेशेंट पहले ही नी स्पेशलिस्ट या फिर ऑर्थो स्पेशलिस्ट को दिखा देंगे तो उसका हम निवारण कर सकते हैं और जो नी ऑर्थो ऑस्टियोआर्थराइटिस या जो गठिया जो डेवलप हो रहा है, हम उसी को उसी स्टेज पे रोक सकते हैं।
सर, ये जो इम्प्लांट किया जाता है, नी इम्प्लांट किया जाता है, वो किस मटेरियल से बना होता है?
<clears throat> आजकल अभी इसमें बहुत से एडवांस एडवांसमेंट हो रहे हैं। पहले तो इसका हम टाइटेनियम वाला यूज़ करते थे, अभी कोबाल्ट क्रोमियम का ज़माना आ गया है, लेकिन उसमें और आगे एडवांसमेंट हो रही है, इसमें गोल्ड प्लेटेड इम्प्लांट्स भी वगैरह यूज़ हो पा रहे हैं, हो रहे हैं।
सर, ये कंपनी के ऊपर मैटर करता है, मतलब डिफरेंट कंपनीज़ के होते हैं रिप्लेसमेंट या फिर एक ही कंपनी का क्या रहता है?
नहीं, इसमें कंपनीज़ का बहुत डिफरेंस रहता है। हर कंपनी का अपना अपना ये रहता है, वो सबका अपना अपना पेटेंटेड डिज़ाइन रहता है। तो ये सिर्फ बोलने के लिए होता है कि हमारा इम्प्लांट सुपीरियर है दूसरों से। सारे इम्प्लांट एक जैसे ही होते हैं, बट मटेरियल में डिफरेंट रहता है। जो अगर मटेरियल का रहेगा, स्टार्टिंग में जो टाइटेनियम यूज़ होता है उस उसका मटेरियल के वजह से उसका लाइफ स्पैन कम हो जाता है। अभी कोबाल्ट क्रोमियम आ गया है, उससे थोड़ा सा लाइफ स्पैन बढ़ गया है।
अगर कोई पेशेंट आपके पास knee replacement के लिए आता है तो अ, वो उनकी उनकी ऑप्शन देते हैं आप उनको कि अपनी मर्ज़ी से आप अ, कोई भी अ, जो इम्प्लांट कर देते हैं कंपनी का?
हम तो पेशेंट को ऑप्शन देते हैं, क्योंकि जैसा मैंने जैसे बोला है कि लाइफ स्पैन जो रहता है, knee replacement as a major surgery है। अगर हम नी रिप्लेसमेंट को वापस से अगर कराना रहे, जिसको रिवीजन knee replacement बोलते हैं, वो सुप्रा मेजर सर्जरी में चला जाता है। तो हम पेशेंट को तो ऑप्शन देते ही है कि जो बेटर का इम्प्लांट का मटेरियल है, वो इम्प्लांट का मटेरियल हम यूज़ करेंगे तो उसका लाइफ स्पैन भी ज़्यादा रहेगा, उसमें कॉम्प्लिकेशंस भी कम आएंगे और वो रिप्लेसमेंट के रिवीजन की ज़रूरत कभी-कभी नहीं पड़ती है।
सर, आपने अ, अभी बात की हमने knee replacement की और इसमें जो इम्प्लांट होता है वो उसके ड्यूरेशन की भी हमने बात की, तो हम जानना चाहेंगे कि ये कितने टाइम तक रहता है और इसके जो प्राइस वो उसके बारे में भी हम जानना चाहेंगे।
जो पहले जो यूज़ होते थे इम्प्लांट, उनका life span five minimum five years to ten years तक हो रहता था। उसके बाद इम्प्लांट जो रहते हैं, जो बोन में लूजनिंग हो जाती है, तो फिर उसको रिप्लेसमेंट करने की ज़रूरत पड़ती थी। अभी जो नया मटेरियल आया है कोबाल्ट क्रोमियम, उसके वजह से क्या हो गया है कि जो लाइफ स्पैन है उसका थोड़ा सा इंक्रीज़ हो गया है। तो हम पेशेंट को तो वही एडवाइस करते हैं कि जो अभी न्यूअर मटेरियल है, इम्प्लांट मटेरियल, उसी इम्प्लांट से हम knee replacement करें।
सर, इसका खर्चा भी हम जानना चाहेंगे, कितने तक आ जाता है?
आ, ये तो कंपनीज़ के ऊपर डिपेंड डिपेंड रहता है, हर इसका डिफरेंट रहता है। हम तो चाहते हैं कि हर हर इसको से मतलब अच्छी क्वालिटी का और अच्छा इम्प्लांट ही यूज़ करे। तो मोस्टली हम पेशेंट को बोलते हैं कि आप कोबाल्ट क्रोमियम वाला जो रहता है उसमें वो इम्प्लांट यूज़ करें। तो उसका जो कॉस्ट जो सिर्फ इम्प्लांट का आ जाता है एक नी का अराउंड सिक्सटी टू सेवेंटी तक आ सकता है।
जी सर, श्री हरिहर हॉस्पिटल में भी knee replacement की सुविधा है और इसके अलावा और कौन सी यहाँ पे सर्जरी होती है या ऑर्थो से संबंधित और क्या क्या यहाँ फैसिलिटी है?
जी हाँ, नी हरिहर हॉस्पिटल में knee replacement की सर्जरीज होती है। उसके पहले और उसके बाद में जो सुविधाएँ चाहिए पेशेंट के लिए वो सारी यहाँ पे उपलब्ध है। साथ में हमारे हरिहर हॉस्पिटल में सारे बोन से रिलेटेड या फिर मसल से रिलेटेड या लिगामेंट से रिलेटेड सारी सर्जरीज होती है, जैसे कि फ्रैक्चर की ligament, ACL tear, meniscus tear, shoulder dislocation, इसके लिए भी सारी ट्रीटमेंट हो जाती है।
सर, अभी हमारे दर्शकों को इसमें आप देखिए मेरे हाथ में एक नी है, इसके ऊपर हम थोड़ा सा बात करेंगे। सर, इसमें थोड़ा सा डिटेल में सर हमारे दर्शकों को बताइए कि किस तरीके की इंजरीज होती हैं या क्या क्या होता है इसमें।
तो ये जो होता है ये नी नी का ऊपर वाला बोन रहता है जिसको फीमर बोन बोलते हैं, और ये टीबिया बोन रहता है। तो ये जो ब्लू कलर में आपको दिख रहा है ये है नी का कार्टिलेज। ये जो फीमर बोन के ऊपर और इसके ऊपर जो दिख रहा है ये कार्टिलेज है। जो आर्थराइटिस होता है इसमें क्या होता है, ये कार्टिलेज पूरा डैमेज हो जाता है, इसमें सारी कार्टिलेज वीन ऑफ हो जाती है, डैमेज हो जाती है। तो हम ये ये वाला पोर्शन, ये वाला पोर्शन और ये जो बीच में जो है वाइट कलर से जो दिख रहा है इसको हम नी कैप बोलते हैं या फिर मेनिस्कस बोलते हैं। मेनिस्कस साथ में ये कार्टिलेज, ये तीन चीज़ें हम रिप्लेस करते हैं नी रिप्लेसमेंट में।
हड्डियों की कटिंग भी करनी पड़ती है इस प्रोसीजर में?
जी हाँ, थोड़ी हड्डियों की कटिंग करनी पड़ती है depending upon the design of the implant. Implant की जो डिज़ाइन होती है उस प्रकार से हमको uh, हर एक इम्प्लांट के इससे जितनी कटिंग करने की ज़रूरत है वो कटिंग हमको उसके इसमें आ जाती है।
सर, knee replacement के आ, कितने समय बाद जो है वो फिट हो सकता है, दौड़ सकता है पेशेंट और पहले वाली रूटीन में आ सकता है?
knee replacement के बाद जो आपने बोला है, दौड़ना, भागना, ट्विस्ट करना, ये थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। आप नॉर्मल हाइकिंग कर सकते हैं, बाइकिंग कर सकते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं, चलना फिरना सब कर सकते हैं, बट रनिंग, हाइक, जंपिंग वगैरह अवॉइड करना चाहिए।
डॉक्टर साहब, मैंने एक क्वेश्चन पूछा था आपसे बीच में, इम्प्लांट की जो मैंने रेट पूछा था, आपने कहा था कि सिक्सटी फाइव सेवेंटी फाइव तक जाता है, तो वो तो आपने इम्प्लांट का बताया रेट। पूरे प्रोसेस में जो कोई पेशेंट आता है, सर्जरी करवाता है, तो उसमें पूरा कितना खर्चा आ जाता है?
अगर आप बाहर के हॉस्पिटल्स में देखेंगे तो जो minimum cost of knee replacement start होती है वो around one lakh fifty thousand से स्टार्ट होती है। बट हम हरिहर हॉस्पिटल में हम जो हमारे गरीब पेशेंट है, जो जिनको इतना पेमेंट नहीं होता है, तो ये इनका हम ऑपरेशन आयुष्मान कार्ड या फिर हिम केयर के अंडर पूरा फ्री में कर देते हैं। तो ये रिप्लेसमेंट में ऐसा हम कोई ये नहीं करते कि हम जो फ्री में हो रहा है तो उसमें इम्प्लांट में कोई चेंज करते हैं। हमको जो इम्प्लांट चाहिए हम वही इम्प्लांट जो अच्छे क्वालिटी का है वही इम्प्लांट यूज़ करते हैं।
जी। अ, सर बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Thank you.
तो ये थे डॉक्टर अमूप जी, जो कि एम बी बी एस हैं, एम एस हैं ऑर्थो और श्री हरिहर हॉस्पिटल में हड्डी रोग विशेषज्ञ अपनी सेवाएं दे रहे हैं। दर्शकों, आज हमने बात की नी रिप्लेसमेंट के ऊपर और इसमें जो knee replacement में जो इम्प्लांट होता है वो क, उसमें कई तरह के मटेरियल यूज़ होते हैं और आजकल जो है वो सस्ते वाले भी हैं, महंगे वाले भी हैं, बहुत से कंपनी के जो है वो इम्प्लांट आ चुके हैं। लेकिन इनके ड्यूरे ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो उसी के अकॉर्डिंग होगा, जो सस्ते वाला होगा उसकी ड्यूरेबिलिटी कम होगी, जो ज़्यादा थोड़ा कॉस्टली होगा वो काफ़ी सालों तक, 10 से 15-20 साल तक चलेगा। अ, कैसी लगी आपको ये हमारी रिपोर्ट, ज़रूर बताएं हमें और हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
फेसबुक पर Pole Star Himachal का पेज लाइक करें और यूट्यूब पर हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।